नमस्कार, सलाम। NewsClick के विशेष कार्यक्रम chunav chakra में आपका एक बार फिर स्वागत है। मैं हूँ मुकुल सरल। ओमिक्रॉन का प्रकोप बढ़ता जा रहा है और नेताओं की रैली और रोड शो पर अंकुश लगाने की मांग भी उठने लगी है। हालाँकि चुनाव आयोग ने साफ कर दिया है कि चुनाव तय समय पर ही होंगे। तो जब चुनाव तय समय पर होंगे तो हमें आपको बैठकर भी अपने मुद्दे, अपनी समस्याओं के बारे में सोचना होगा, देखना होगा कौन दल वाकई आमजन के साथ है। और आज हम बात करेंगे इसी आमजन की आधी आबादी यानी महिलाओं की। उत्तर प्रदेश में महिलाओं का इन चुनाव में क्या रोल रहने वाला है, क्या वे इस चुनाव को प्रभावित करेंगी और कितना? हमने देखा कि 2017 के विधानसभा चुनाव में महिला वोटर्स ने पुरुषों की अपेक्षा अधिक संख्या में मतदान किया। जहां पुरुष मतदाता उनसठ दशमलव चार तीन फीसद थे, महिला मतदाता तिरसठ दशमलव दो छह फीसदी थी। तो क्या इन चुनाव में महिलाओं के मुद्दों को भी अहमियत मिलेगी? महिलाओं का जिक्र आते ही सिर्फ रसोई के बजट की बात की जाने लगती है, उज्ज्वला गैस के आंकड़े दिखाए जाने लगते हैं। लेकिन हमें जान लेना चाहिए कि उज्ज्वला के आगे जहां और भी हैं। महिलाओं का अपना अलग वजूद है, तो उनके लिए भी पुरुषों की तरह शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार, ये सब मुद्दे महत्वपूर्ण हैं। इस सब पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं लखनऊ से खास मेहमान, महिला संगठन एडवा की नेता मधु गर्ग। मधु जी, आपका NewsClick में बहुत बहुत स्वागत है। हम बात करना चाहते हैं महिलाओं के एतबार से, तो महिलाओं के समग्र विकास की बात की जाए तो क्या double engine की सरकार काम कर रही है UP में?
double engine की सरकार दिखावटी काम ज्यादा कर रही है और जमीन पर आप जाएं तो कुछ भी नहीं है, क्योंकि हम लोग का तो जो ऑर्गेनाइजेशन है वो बहुत गरीब बस्तियों में और गांव में हम लोग संपर्क में रहते हैं महिलाओं के, और हम लोग देख रहे हैं कि पिछले पाँच सालों में जो स्थिति है उसमें बहुत ज़्यादा गिरावट है। उनको जैसे गांव में मनरेगा में कोई काम नहीं मिल रहा है, शहर में कोरोना के हुई है उसमें सरकार ये सोचती है कि वो राशन दे देगी, दाल चावल, वो चावल और गेहूं, और अभी तो खैर चुनाव के लिए उन्होंने दाल और नमक भी शुरू किया, उससे हल हो जाएगा। लेकिन हालात इतने ज़्यादा खराब हैं, इतने ज़्यादा खराब हैं कि जो मतलब हम लोगों ने एक सर्वे किया था जिसमें हमने पूछा कि अब तुम क्या खाते हो दोनों टाइम, तो मतलब हम लोगों को ये पता लगा कि दाल तो एक सपना हो गई है, दाल तो वो खाते ही नहीं है, पतली दाल कभी कभी बच्चों को बहलाने के लिए बन जाती है, दो वक्त काम एकदम खत्म हो गया है। तो आप किस उस पे कहेंगे कि बहुत विकास हो रहा है? दिखावटी बहुत ज्यादा है, बड़ी बड़ी योजनाओं का वो आ, मतलब ऐलान करते हैं और कुछ दिखाने के लिए कुछ लाभार्थियों को बुला के और उनका इंटरव्यू करवा देते हैं तो जैसे लगता है कि बहुत कुछ yogi सरकार कर रही है। लेकिन मा, सही मायने में आप देखिए तो औरतों की स्थिति बहुत ज़्यादा खराब हुई है पिछले पाँच सालों में। हम लोग देखते हैं जैसे कि हमारा होम बेस्ड वर्कर्स में भी काम है, हमारा डोमेस्टिक वर्कर्स में भी काम है, मिल रहा है, उनकी मजदूरी बिल्कुल ख़त्म हो गई, डोमेस्टिक वर्कर्स को काम से निकाल दिया गया है। सरकार ने कहा था कि इनके पैसे नहीं काटे जाएंगे, इनको पेंशन योजना सारी बंद पड़ी हुई है, उसमें बहुत करप्शन है। तो हम कैसे कहें कि विकास हो रहा है औरतों का? मतलब कहीं भी समग्र विकास वाली बात तो कुछ नजर आती नहीं है जमीनी स्तर पे।
तो महिलाओं के मुद्दे क्या-क्या आप देख रही हैं इस समय UP में?
महिलाओं का जो सबसे बड़ा मुद्दा, मतलब वायलेंस के अलावा अगर देखा जाए, वायलेंस तो बहुत बड़ा मुद्दा है ही, उस पर भी मैं बताऊंगी, लेकिन जो सबसे बड़ा मुद्दा है वो सर्वाइवल इश्यूज हैं, जो मतलब अधिकांश जनता है जो UP की, देख ही रहे अपनी नीति आयोग के भी आंकड़े आ गए हैं कि हम UP में तीसरे नंबर पे हैं गरीबी में। तो इतनी ज़्यादा गरीबी बढ़ी है और जो सर्वाइवल इशू है वो बहुत बड़ा इशू है कि मतलब वो क्या करें, वो अपने बच्चों को पढ़ा नहीं सकते, वो अपने बच्चों को खिला नहीं सकते, उनको रहने की जगह नहीं, आवास योजना की इतनी बात की जा रही है लेकिन झोपड़पट्टियां पड़ी हुई हैं, उनको कोई नहीं अप्लाई करते रहते हैं घरों के लिए, कुछ नहीं मिल रहा उनको। राशन में जो राशन कार्ड की बात जहां तक है, जो वो सरकार बहुत बड़ा ढिंढोरा पीट रही है कि हम इतने लोगों को राशन कार्ड दे रहे हैं, वो फ्री राशन दे रहे हैं, लेकिन उस मतलब अगर पाँच यूनिट का कार्ड है तो तीन यूनिट का राशन मिल रहा है जो महिलाएं हैं उनको। उनका आधार कार्ड से अंगूठा लिंक नहीं हो रहा है, सर्वर डाउन हो गया है, बायोमेट्रिक मशीन में वो अंगूठे का निशान नहीं आ रहा है। तो ये तो दिखाने के लिए कि हम बांट रहे हैं राशन, लेकिन देखा जाए तो जितना उनका हिस्सा है वो मिल नहीं रहा है। और दूसरी बात, केवल गेहूं चावल, ये अभी की बात छोड़ दीजिए, गेहूं चावल से घर नहीं चल सकता, दो सौ रुपए लीटर सरसों से घर चलेगा, काम कुछ है नहीं।
मैं यहाँ दिल्ली तक में yogi जी का प्रचार है, हर मेट्रो पर, हर मेट्रो स्टेशन में महिलाओं के लिए पर क्या-क्या कर दिया है। तो मैंने वही सोचा कि उज्ज्वला से आगे जहां और भी हैं, उज्ज्वला का भी बड़ा ढिंडोरा है कि उसे तो दोबारा भरवा ही नहीं पा रही हैं महिलाएं, उस ये क्या देख पा रही हैं आप?
उज्ज्वला का तो ये हाल है कि मतलब मैं आपको अभी हकीकत बता रही हूँ, अभी मैं पंद्रह दिन पहले चंदौली गई थी, जहाँ पे yogi जी ने बहुत बड़ा अपना ढिंडोरा पीटा काशी विश्वनाथ कॉरिडोर का, तो पचपन किलोमीटर दूर पे वो चकिया तहसील है चंदौली, तो वहाँ के वहाँ पर हम लोग ने चार पांच गांव में मीटिंग की।
जी।
और चार पांच गांव में मैंने यही सवाल जो आप पूछ रहे हैं, इसी सवालों पर बात की, तो बहुत गालियां दे रही थी औरतें, गालियां दे रही थी। तो हम लोग का नहीं, अब तो तुमको नमक भी मिल रहा है। तो बोली नमक तो इसलिए दे रहा है कि हम लोग नमक हरामी ना करें, नमक हलाली ना दे रहा है चुनाव। लेकिन हम लोग ये सब सुन मानने वाले नहीं है। और उज्ज्वला की जहां तक बात है, उज्ज्वला तो समझिए सबके मैंने घरों में जाके देखा कि उज्ज्वला टाड़ पे रखी हुई है, जो ऊपर जो वो बनी होती है, मतलब एक जगह सामान रखने की, फालतू का सामान रखने की, उस जगह पर वो गैस सिलेंडर और चूल्हा रखा है।
जी जी।
वो कह रही थी कि हम एक हजार, तो एक हजार की हम गैस कहाँ से भरवाएंगे, और वही चूल्हा और कैसे लकड़ी बीनना, वही सब हो गया हाल।
बिल्कुल बेशक।
तो उज्ज्वला योजना तो पूरी, और सुनिए शौचालय, शौचालय बहुत बड़ा इशू है।
जी।
ये सरकार कहती है ना स्वच्छता अभियान के तहत कि हमने गांव-गांव में शौचालय बना दिया। शौचालय की हकीकत ये है कि अभी मैं एक गांव गई थी, बड़ौरा, बड़ौरा गांव है कहीं चकिया का, बड़ौरा गांव में हम लोग ने औरतों की मीटिंग की, तो बता रहे थे चार सौ बावन शौचालय, चार सौ बीस शौचालयों में घोटाला हो चुका है, उनका पता ही नहीं है, वो केवल कागज पर है।
हाँ हाँ हाँ।
और जिनका बना भी है उनको बारह हजार रुपए मिल, बारह हजार का वो है अनुदान, और उसमें भी प्रधान खाता है, प्रधान कहता है हमारा ही ठेकेदार आएगा। और वो ऐसे शौचालय बने हैं कि अगर एक जोर से लात मार दी जाए तो पूरा भरभरा के गिर जाए।
जी जी।
तो वो शौचालय नाम के हैं, कोई नहीं जा रहा, उस सब खेतों में जा, हाइजीनिक भी नहीं है, पानी का।
तो कुल मिलाकर महिलाएं भी समझ रही हैं, महिलाएं भी समझ रही हैं कि जो नमक दे रहे हैं वो भी नमक वो भी जाने कि सरकार के अपने पैसे का नहीं है, अपनी जेब से नहीं दे रहे हैं, वो सब आम जनता का ही पैसा है जो वो बांट रहे हैं, जिसे वो मुफ्त का नाम देते हैं। वो वाकई में ये मुफ्त नहीं है, ये सब जनता का ही पैसा है। आ, एक मैं एक बीजेपी से अलग भी और बीजेपी के साथ भी सभी दल महिलाओं की ओर देख रहे हैं, लेकिन महिलाएं किसकी ओर देख रही हैं? कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने नारा दिया कि लड़की हूं लड़ सकती हूं, चालीस फीसदी टिकट का भी वादा किया। समाजवादी पार्टी कर रही है, वादा कर रही है कि पढ़ने वाली लड़कियों को स्कूटी देंगे, और उधर फिर हमारे yogi जी भी कन्या सुमंगला योजना, इसके बड़े बड़े विज्ञापन छपवा रहे हैं। वो दावा भी कर रहे हैं अपराध के लिए भी कि रात में भी महिलाएं आराम से सड़कों पर घूम सकती हैं। आप UP में लखनऊ में बैठी हैं, आप क्या देख रही हैं क्राइम के उस पर?
मैं ये कह रही हूँ, आप बोल रहे हैं ना कि सारे राज्य रहे हैं और ये स्कूटी देने का वायदा या लड़की हूँ लड़ सकती हूँ, ये तमाम नारे आ रहे हैं। तो मैं महिला आंदोलन की दृष्टि से कहूंगी कि ये एक पॉजिटिव चीज हमारे लिए है महिलाओं, क्योंकि अभी तक महिलाओं की वो वोट का उन्हें इंडिपेंडेंट अधिकार है, वो तो पति के कहने से डाल देंगी, उनकी उनके इश्यूज को उठाते ही नहीं थे।
बेशक।
लेकिन अगर हम हमारे संगठन, हम लोग के संघर्ष अपनी आवाज से अगर ये जगह हमने बनाई है कि राजनीतिक दल आज ये देख रहे हैं कि महिलाओं का वोट कैसे हमें मिलेगा, उनके क्या मुद्दे हैं, तो ये एक पॉजिटिव बात है। लेकिन नेगेटिव ये है कि हमें पता है कि बहुत कोरी घोषणाएं होती है। महिला आरक्षण का हाल हम देख रहे हैं कि <laughs> इतने साल हो गए और महिला आरक्षण बिल अभी तमाम बिल आधे आधे घंटे में पास हो जाते हैं, लेकिन महिला बिल अभी तक महिला आरक्षण बिल नहीं पास हुआ।
नहीं पास
तो महिलाओं के लिए क्या करेंगे राजनीतिक दल, ये तो पता है, लेकिन फिर भी अगर वो हमारी ओर देख रहे हैं, UP की महिलाओं की ओर देख रहे हैं, तो निश्चित सकारात्मक मतलब दिशा में जाने वाली बात है।
तो दो हिस्से रहे हमारी बातचीत के। एक तो कि UP की वास्तविक स्थिति, विकास की स्थिति क्या है और जो वो आंकड़े बता रहे हैं और क्राइम वाले वो तो उनका एनसीआरबी जो है या राष्ट्रीय महिला आयोग ही उसका तस्दीक नहीं करता। UP की हालत हम सबको मालूम है, हाथरस जैसा बर्बर कांड हम सब लोगों ने देखा। तो खैर इस चुनाव में अब देखिए महिलाएँ अपने एजेंडे पर किस तरह पार्टी को ले लेकर आती हैं और उन्हें किस तरह से मजबूर करती हैं कि वो उन वादों को पूरा करें। बहुत बहुत शुक्रिया।
जी जी, thank you.
हमारे साथ हमारी दूसरी मेहमान है इलाहाबाद से लेखक और महिला एक्टिविस्ट कुमुदिनी पति। कुमुदिनी जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है NewsClick में।
धन्यवाद, नमस्कार।
आपने NewsClick में ही लिखा कि उत्तर प्रदेश में चुनावी सरगर्मियों के बीच महिला चार्टर की जरूरत है। आपने कहा कि उत्तर प्रदेश में हमेशा से जातीय समीकरण हावी रहे हैं, लेकिन आधी आबादी का सवाल भी कम अहमियत नहीं रखता। तो आप किस तरह से महिला चार्टर या घोषणा पत्र इन चुनाव में चाहती हैं? क्योंकि महिला किसान भी हैं, महिला मजदूर भी हैं, वे दफ्तर भी जाती हैं, वे स्वास्थ्यकर्मी हैं, आशाकर्मी हैं, तो जो अपने हक के लिए आंदोलन भी कर रही हैं, तो किस तरह से चुनाव में वे दखल दे सकती हैं या उनके मुद्दे या उनका घोषणा पत्र क्या होना चाहिए?
आ, मैंने ये लिखा था कि एक अलग महिला चार्टर की जरूरत इस चुनाव में है, इसलिए कि महिलाएँ पूरे देश में और खास करके उत्तर प्रदेश में तो जरूर ही एक एजेंसी उनकी बन गई है। यानी मेरे कहने का मतलब कि वो अब सामने आ गई हैं, जो पंचायती राज में उनकी भूमिका रही है उसकी वजह से वो काफी आक्रामक मुद्रा में इस समय सामने आई हैं। और ये हमने देखा भी है कि किस तरह से 2017 के चुनाव में अगर आप देखें आंकड़े तो उसमें महिला वोटर टर्नआउट पुरुषों के वोटर टर्नआउट से कहीं ज्यादा थी। जहां तक मुझे याद है कि चार परसेंट के करीब अधिक थी।
बेशक जी सही।
तो इससे समझ में आता है कि महिलाएँ सामने आ रही हैं और उनके भी मुद्दे सामने आने चाहिए। तो ये महिला चार्टर की जहां तक मैं बात कर रही थी, ये सभी राजनीतिक दलों को, सभी महिला संगठनों को काम करना चाहिए इस पर कि कौन-कौन से मुद्दे महिलाओं के हैं जिन्हें राष्ट्रीय पटल पे आना चाहिए और उनको लेकर के एक चार्टर बनाएं और उस चार्टर को इस चुनावी अभियान में वो हाईलाइट करें। तो अगर ऐसा करते हैं तो हमें लगता है कि बहुत भारी संख्या में आधी आबादी की जो हमने हमेशा महसूस की है कि उनके सवाल, उनके मुद्दे, उनके बारे में जो सोचने की जरूरत है, राजनीतिक रूप से सोचने की जरूरत है, इसकी कमी रही है, वो कमी पूरी हो जाएगी। अब जहां तक ये राष्ट्रीय चार्टर की बात है तो मुझे लगता है कि एक्चुअली वो एक राष्ट्रीय चार्टर ही होगा, लेकिन उत्तर प्रदेश में, खास उत्तर प्रदेश के सवालों को हम इसमें उजागर कर सकते हैं। जैसे सबसे बड़ा सवाल है उत्तर प्रदेश में महिलाओं की सुरक्षा का, और अगर महिलाएं सुरक्षित नहीं रह सकती हैं तो वो खेतों में कैसे काम कर सकती हैं, वो स्कूल कैसे जा सकती हैं, वो काम पर कैसे जा सकती हैं, वो मजदूरी कैसे कर सकती हैं। तो ये सवाल उठता है कि उत्तर प्रदेश में महिलाओं पर अपराध की संख्या लगातार बढ़ती गई और 2020 में मुझे जहां तक पता है कि पहले नंबर पर उत्तर प्रदेश आके खड़ा हो गया महिला क्राइम रेट के मामले में। तो ऐसी स्थिति में क्या हम महिला सुरक्षा को लेकर के कुछ सही काम कर सकते हैं? मैंने जहां तक पता लगाया तो लोग बता रहे हैं कि क्राइम रेट को कम करने के लिए इस समय एफआईआर दर्ज करना बंद हो गया। बड़ी मशक्कत करनी पड़ती है एक एफआईआर दर्ज करने के लिए, और जब एफआईआर दर्ज हो जाता है तो उसके बाद वो पड़ा रहता है, उस पर काम नहीं होता है। और तब तक जो दबंग लोग होते हैं, जिन्होंने बलात्कार किए होते हैं, जिन्होंने महिलाओं पर अपराध किया होता है, वो लोग सक्रिय हो जाते हैं और वो लगातार हैरेस करना शुरू करते हैं पूरे परिवार को। जैसे आपने हाथरस में ही देखा कि किस तरह की घटना हुई। तो इस तरह से अगर ये दबंगों को पूरा मौका मिल जाता है कि वो महिला को और ज्यादा प्रताड़ित कर दें, केस वापस करा लें या उनके घर वालों को धमकाएं या लड़की को ही मार दें, तो क्या मतलब होता है यहाँ कानून व्यवस्था का?
पर yogi जी, तो मैं रोकूंगा आपको, yogi जी, modi जी, अमित शाह जी ये कह रहे हैं कि दूरबीन से भी माफिया नहीं देखा जा पा रहा है UP में, और महिलाएं आधी रात में भी आभूषण पहन के, जेवर पहन के आराम से घूम सकती हैं।
तो मुझे लगता है कि सुरक्षा,
तो <laughs> इस पर आप बताइए क्या हकीकत है?
नहीं, हकीकत एकदम इससे विपरीत है। और मैं जहां तक जानती हूँ कि आज ये स्थिति हो गई है कि लड़कियां जब बाहर निकलती हैं तो हम तो बहुत सारे पेरेंट्स से भी बात करते हैं, तो अभी लोग बड़े खुश हैं कि ऑनलाइन से पढ़ाई हो रही है। मैंने कहा कि क्या बात है, तो कहते हैं कि हम लोग अब घर में किसी एक लड़के को ढूंढते हैं या पिता को ढूंढते हैं कि लड़की को पहुंचाए स्कूल और लेके वापस आए। ऐसी स्थिति हो गई है कि लड़कियां अपने से स्कूल कॉलेज नहीं जा सकती हैं, सुरक्षित रूप से नहीं जा सकती हैं। तो ये तो हकीकत नहीं है। और गहने की जहां तक बात है तो गहने तो छोड़िए, तो हम तो कह रहे हैं कि हमारी इज्जत पर जब आ गई है तो अब गहने को तो छोड़ ही दीजिए।
बिल्कुल, अस्मिता के सवाल हैं।
हम्म।
और और दीगर जी।
अस्मिता के सवाल पे अब बात करनी चाहिए। सुरक्षा के बाद मुझे लगता है कि सेकंड नंबर पर स्वास्थ्य का मामला आना चाहिए।
बेशक।
जैसे अभी मैं बात कर रही थी, कई आशा कर्मियों से मैंने बात की तो उन्होंने बताया कि जो प्राइमरी हेल्थ सेंटर है वहां अगर जाइए तो पैरासीटामोल के अलावा कोई दवाई आपको नहीं मिल रही थी। पूरे कोविड नाइन्टीन के सेकेंड वेव के समय कई आशा कर्मियों ने मुझे बताया कि वहां पर कोई सुविधा नहीं होती है और इसीलिए लोगों को प्राइवेट में जाना पड़ता है और हम लोगों को इनको ले लेकर के जाना पड़ता है प्राइवेट हॉस्पिटल में, क्योंकि सरकारी जो प्राइमरी हेल्थ सेंटर है उसमें कोई सुविधा नहीं है उनके लिए। तो हमें लगता है कि स्वास्थ्य सेवाओं को और बेहतर बनाया जाना चाहिए और उसको एक्सेसिबल बनाना चाहिए कि महिला आराम से वहां जा सके। एक आशा कर्मी की के को जब ये हो गया, संक्रमण हो गया, तो आप सोचिए कि वो बता रही थी कि हमको डबल मास्क अपने घर से पैसा लगा करके हमें खरीदना पड़ा, हमें ग्लव्स अपने घर से लगाना पड़ा और इस संक्रमण के वजह से मेरे पति की मृत्यु हो गई। तो उसको भी पैसा मिलने में इतनी दिक्कत हो रही थी क्योंकि उसमें दिखा दिया गया था कि वो कोविड से नहीं मरे हैं। तो ये स्थितियां हैं कि महिलाएं बहुत ज्यादा प्रताड़ित हैं इस समय।
तो सुरक्षा, स्वास्थ्य, उसके बाद जी।
तो ये एक चार्टर में मुद्दा होना चाहिए कि स्वास्थ्य सेवाओं को घर घर तक पहुंचाया जाए और पीएचसीज जो हैं, सीएचसीज और पीएचसीज, इनको बहुत ही मजबूत बनाया जाना चाहिए।
तो इसके आ, इसके अलावा और सुरक्षा, स्वास्थ्य, शिक्षा, ये हो ही गया।
इसके अलावा फिर मुझे लगता है कि जैसे एक ये बात आती है कि जैसे अभी प्रियंका जी ने बहुत सारे सवालों को ला करके रखा और उसमें आशा कर्मियों के लिए और वृद्धों के लिए, विधवाओं के लिए बहुत सारे स्कीम्स की बात की है। तो मुझे लगता है कि जैसे कांग्रेस रूल्स जो राज्य हैं, जो कांग्रेस रूल स्टेट्स हैं, कम से कम वहां पर आप महिला एम्पावरमेंट का, महिला सशक्तिकरण का मॉडल स्थापित करिए।
बेशक।
आप अपने यहाँ उसको मजबूत करिए, चुस्त दुरुस्त करिए। उसके बाद आप जब बात करेंगे तो लोगों को विश्वास भी होगा कि हाँ सही बात है कि इन्होंने किया है कहीं।
यही।
तो अगर इस तरह से केवल चुनावी घोषणाओं में बातें होंगी तो उसको जुमलेबाजी के अलावा क्या कहा जाएगा? इसको भी जुमलेबाजी कह सकते हैं लोग।
तो ये एक मुद्दा है जो मुझे लाना था सामने। और दूसरी बात यह है कि शिक्षा के सवाल को लेकर के, जैसे अभी सेकेंडरी लेवल, जैसे माध्यमिक शिक्षा में हम देख रहे हैं कि करीब 14.2 परसेंट लड़कियाँ ड्रॉप आउट कर रही हैं। तो वो ड्रॉप आउट क्यों कर रही हैं, इसके कारण पते लगाने चाहिए। मुख्य कारण जहां तक मुझे लगता है कि उनको किसी साधन, किसी सुविधा की जो जरूरत है, जैसे मान लीजिए कि वो अगर दूर तक जाती हैं, स्कूल पहुंचना है उनको, तो वो किस साधन से जाएंगी? एक तो उनकी कोई सुरक्षा नहीं है, फिर अगर वो जाती हैं तो वहां जैसे मासिक धर्म का समय आता है उनका, तो उनके लिए कोई व्यवस्था नहीं है। हम कहते हैं कि वहां सैनिटरी पैड्स की व्यवस्था होनी चाहिए स्कूल के अंदर, स्कूल के इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर बनाया जाना चाहिए। अब पता लग रहा है कि स्कूल की छत ऐसी है कि किसी भी समय वो गिर जा सकती है, तो ऐसे स्कूलों में लड़कियां कैसे जाकर के पढ़ेंगी और माता पिता को कैसे ये महसूस होगा कि उनके बच्चे सुरक्षित रह सकते हैं वहां स्कूलों में। तो ये एक बहुत बड़ा कारण है कि ये लड़कियां, एक तो ऐसी ही सामंती समाज है और उत्तर प्रदेश खास करके बहुत ज्यादा सामंतवाद और पितृसत्ता की सोच से ग्रस्त है, ये तो मैं खुलेआम कह सकती हूँ। और इसको बड़े दुख से कहना पड़ रहा है कि हमारे मुख्यमंत्री और हवा दे रहे हैं इस पितृसत्तात्मक सोच को।
जी, तो आज की बातचीत में थोड़ा सा यही रोकना चाहूँगा कि अभी हम लगातार बातचीत इस, क्योंकि बहुत विषय गंभीर और बहुत व्यापक है, महिलाओं का महिलाओं का एक एक विषय पर बात करने की भी ज़रूरत है अलग अलग, तो हम आगे भी आपसे बातचीत जारी रखेंगे। फिलहाल के लिए शुक्रिया।
ठीक है, नमस्कार, धन्यवाद मुकुल जी।
यह सही है कि यही सही समय है महिला चार्टर, महिला घोषणा पत्र तैयार करने का, राजनीतिक दलों से स्पष्ट राय और वादा लेने का। हालांकि हम यह भी जानते हैं कि ऐन चुनाव के वक्त तो हर राजनीतिक दल आपके हर समस्या दूर करने और मुद्दे का हल करने का वादा कर देगा। जैसे आपको याद ही होगा, अच्छे दिन का वादा, रोजगार का वादा, जिसे चुनाव बाद सुविधा अनुसार जुमला कहा जा सकता है। फिर भी लोकतंत्र का पर्व है, उम्मीद है कि कुछ बदलेगा, बदलना ही होगा। तो इस कुछ बदलने में हमारी आधी आबादी यानी महिलाओं का बहुत बड़ा रोल है, जिनसे 2014 और 2017 दोनों में वादा किया गया था कि बहुत हुई महिलाओं पर मार, अब की बार डॉट डॉट डॉट। लेकिन इस बार महिलाएं खुद तय करेंगी कि इस बार क्या। तो फिलहाल chunav chakra में इतना ही। हमें दीजिए इजाज़त, हमारी साइट पर विजिट कीजिए, हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।